हेलो बच्चों, मेरा नाम है Harsh Barasiya और यहाँ पे class 11 सीबीएसई बोर्ड या गुजरात बोर्ड हो या एनसीईआरटी की बुक का यहाँ पे पहला चैप्टर है इंग्लिश में। बुक का नाम है Hornbill. Hornbill का यहाँ पे पहला चैप्टर, यहाँ पे देखो दादी अम्मा बैठी है। चैप्टर का नाम भी उसी के हिसाब से है, the portrait of a lady. लिखा है जिसने, उसकी फोटो भी नीचे डाली है, खुशवंत सिंह। बहुत ही महान ऑथर हुए, कई सारी बुक्स उसने लिखी है और बहुत ही बड़ा उसका नाम था। उसने अपने दादी के बारे में लिखा है। यहाँ पे लिखा है portrait of a lady, मतलब यहाँ पे कोई एक पेंटिंग के बारे में नहीं पढ़ना है, कोई एक पोर्ट्रेट के बारे में नहीं पढ़ना है, पर राइटिंग में जो पोर्ट्रेट, पोर्ट्रेट मतलब पेंटिंग जो होता है उसे हम पोर्ट्रेट कहते हैं, पर यहाँ पे राइटिंग करके उसने अपने दादी के बारे में लिखा है। So that is a different kind of portrait. So उसके बारे में यहाँ पे हम पढ़ेंगे। खुशवंत सिंह की यह कहानी है, उसकी दादी के बारे में लिखी गई कि उसकी दादी कैसी थी, किस तरह से उसकी दादी ने उसे पाला, बड़ा किया और उसकी दादी का इसकी लाइफ में क्या बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा। That is the story of here. Okay, so आप Hornbill जो बुक है आपकी क्लास 11 की, उसका यहाँ पे पहला चैप्टर है, पार्ट पहला। दूसरे पार्ट में चैप्टर पूरा खत्म हो जाएगा। यहाँ पे पार्ट फर्स्ट। सो मैं हूँ Harsh Barasiya, मेरी चैनल यहाँ पे है Harsh Barasiya. स्वागत है आपका दोस्तों से शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। सो let's start it. यहाँ पे पहले लाइन में लिखा है my grandmother, मेरी दादी, लाइक एवरीबडीज ग्रैंडमदर, जैसे हर एक की दादी होती है वैसी मेरी दादी, वाज एन ओल्ड वुमन। दादी ओल्ड ही हुआ करती है, कोई ऐसा तो नहीं कह सकता कि मेरी दादी एकदम छोटी थी तब मर गई, तो वो दादी ही नहीं हो सकती। <laughs> She had been old and wrinkled for the 20 years that I had known her. मैं 20 सालों से अपनी दादी को जानता हूँ। 20 सालों से मेरी दादी वैसी की वैसी बूढ़ी है, वैसी की वैसी उसके चेहरे पे झुर्रियाँ है, कुछ नहीं बदला है 20 सालों के अंदर। जैसी बूढ़ी 20 साल पहले थी वैसी की वैसी बूढ़ी अभी भी है। दूसरे पैराग्राफ में लिखा है people said that she had once been young. लोग ऐसा कहते हैं, मैं तो उसका पोता हूँ तो मैंने तो उसे जब वो यंग हुआ करती थी तब तो देखा ही नहीं होगा। लोग ऐसा कह, कहते हैं, लोगों का ऐसा कहना है कि she had once been young and pretty. एक ऐसा भी दिन था, ऐसे भी कई सारे साल थे जब वो यंग हुआ करती थी, एकदम प्रीटी सुंदर हुआ करती थी। एंड हैड इवन हस्बैंड, उसका एक पति, एक हस्बैंड भी हुआ करता था। But that was hard to believe, पर मैं मान नहीं सकता <laughs> कि वो एक दिन यंग हुआ करती थी, एक दिन सुंदर हुआ करती थी, उसका एक हस्बैंड था, मैं नहीं मान सकता, क्योंकि हमने दादियों को दादी के एक पॉइंट ऑफ व्यू से ही देखा हुआ होता है। ये वो यंग है उस हिसाब से कभी हमने सोचा भी नहीं होता है।
सो लास्ट पैराग्राफ में ये है, my grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. हमारा जो ड्राइंग रूम था वहाँ पे एक मेंटल पीस, मतलब आपने देखा होगा कई सारे यूरोपियन अमेरिकन घर में ऐसा खास करके ज़्यादा होता है, घर में ही एक कोने में आग जलाई होती है और ऊपर से चिमनी से वो धुआँ निकलता रहता है, क्योंकि ठंड से बचने के लिए, that is called mantel piece. उसके ऊपर दादाजी का एक पोर्ट्रेट, एक पेंटिंग लगा, लगा हुआ था। अब आगे क्या है यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में दादाजी के बारे में यहाँ पे थोड़ी बात करी गई है। ही वोर बिग टर्बन, दादाजी ने एक बड़ी पगड़ी पहनी हुई थी। एंड लूज फिटिंग क्लोथ्स, कपड़े कैसे थे, थोड़ी लूज फिटिंग पहने हुए थे। His long white beard, उसकी लंबी दाढ़ी, वाइट दाढ़ी थी, दादाजी की बात है। The best part of his chest, यहाँ चेस्ट का मोस्टली पार्ट कवर हो जाता था, इतनी बड़ी दाढ़ी बढ़ाए हुए थे वो। And he looked at least hundred year old. दादाजी का फोटो पेंटिंग देख के मुझे ऐसा लगता था कि ये तो कई सौ साल पुरानी पेंटिंग या दादाजी खुद कई सौ साल बूढ़े लग रहे हैं। ये उसका दादाजी के प्रति पॉइंट ऑफ व्यू है। अब यहाँ पे आगे दूसरे पैराग्राफ में, he did not look the sort of person who would have a wife और चिल्ड्रन। दादाजी किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे ऐसा नहीं लगता था दादाजी को देख के कि उसकी कभी कोई वाइफ हुआ करती थी या फिर कभी उसके बच्चे हुआ करते थे। दादाजी को देख के लगता ही नहीं था कि उसकी वाइफ हुआ करती थी या बच्चे हुआ करते थे। तो क्या लगता था उसे दादाजी को देख के? यहाँ पे थर्ड पैराग्राफ में है, he looked as if he could only have lots of and lots of grandchildren. उसे देख के मुझे ऐसा ही लगता था कि उसकी ना तो कोई वाइफ होगी ना तो कोई बच्चे होंगे, सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड चिल्ड्रन ही होंगे, ग्रैंड चिल्ड्रन ही होंगे, पोते ही होंगे, पोते ही होंगे। सो लास्ट पैराग्राफ में as for my grandmother, अब उसकी दादी की बात है, दादी माँ की बात है, बीइंग यंग एंड प्रीटी, मेरी दादी बड़ी यंग थी, प्रीटी थी। The thought was almost revolting, दादी मेरी यंग एंड प्रीटी थी ये मैं मान नहीं सकता। यहाँ पे लिखा है ना, थॉट वाज ऑलमोस्ट रिवोल्टिंग, मतलब hard to believe, I could not believe that, it was so hard to believe कि मैं मानूं यार दादी यंग थी, क्योंकि हमने दादियों को क्या है कि जनरली वो जब बूढ़ी हो जाती है तभी से तो हम देखते हैं। सो, पहली बार से हमने जिसको बूढ़ा है वैसा ही देखा है, तो फिर it was very hard to believe कि यार ये यंग कैसे हो सकता है। So that thought was almost revolting.
यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ है, she often told us the games she used to play as a child. दादी कई बार हमारे साथ बैठ के बातें किया करती थी। चलो मैं आपको बताती हूँ कौन सी बात, कि जब हम छोटे थे ना बच्चों, जब हम छोटे थे तब हम कैसी कैसी गेम्स खेलते थे, वो सारी बात मैं करती हूँ आपको। तो दादी बताती थी हमें जब वो छोटी थी तो कैसी कैसी गेम्स खेला करती थी। तो यहाँ पे है दूसरे पैराग्राफ में, that seemed quite absurd and undignified on her part and we treated it like the fables of the prophets she used to tell us. यहाँ पे दो चीज़ की बात करी गई है। एक तो वो नहीं मानता कि दादी कभी यंग होगी, प्रीटी होगी। यहाँ पे दूसरी बात उसके इमेजिनेशन में नहीं आ रही है कि दादी उसे कहती थी कि हम जब छोटे थे तो ऐसी ऐसी गेम्स खेला करते थे। तो ये खुशवंत सिंह यहाँ पे ऐसा मानते हैं कि ये हमें ऐसा लगता है कि ये तो कोई प्रोफेट की, खलील जिब्रान ने जो बुक लिखी है उसमें कई सारी स्टोरीज है, फैबल्स मतलब ऐसी स्टोरी जो रियलिटी नहीं है, आ, वैसी स्टोरीज दादी हमें इस प्रोफेट बुक से सुनाया करती थी। वो स्टोरीज सुनने में हमें बड़ा अच्छा लगता था। तो दादी जब खुद की कहानी बताती थी, जब वो छोटी थी तब क्या खेलती थी वो कहानी जब बताती थी, तब भी हमें ऐसा ही लगता था कि ये प्रोफेट बुक से कोई और परियों की कहानी, कोई, कोई और फैबल, ऐसी स्टोरीज हमें सुनाती है। हमें नहीं लगता था, सच में ऐसा नहीं लगता था कि ये दादी की खुद की स्टोरी है। यहाँ पे लिखा है एब्सर्ड एंड अनडिग्निफाइड, ये एकदम हमें रिडिकुलस लगता था यार, कभी मानने में नहीं आता था, वैसा लगता था ये। यहाँ पे last paragraph, she had always been short and fat. दादी कैसी थी, उसकी हाइट थोड़ी शॉर्ट थी, उतनी ऊंची नहीं थी दादी। एंड फैट, थोड़ी वो मोटी सी थी। एंड स्लाइटली बेंट, थोड़ी झुकी हुई थी, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है तो शरीर, बॉडी जो है वो थोड़ा झुक जाता है। एंड हर फेस वाज, अब दादी के फेस के बारे में बात करी गई है कि दादी का फेस कैसा था। Face was a criss cross, कई सारी झुर्रियाँ पड़ी हुई थी दादी के। अभी देखो ये फेस एकदम चिकना है, मेरा नहीं आपका। <laughs> तो जब आप यंग हो तो एकदम फेस भरावदार हट्टा कट्टा होता है, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है तो यहाँ पे चेहरों पे कई सारी झुर्रियाँ पड़ती है। एंड व्रिंकल्स से झुर्रियाँ पड़ती रहती, यहाँ से एक झुर्रिया यहाँ गई, यहाँ गई, यहाँ गई, यहाँ गई, क्रिस क्रॉस हो जाता है पूरा। Running from everywhere to everywhere, दादी के पूरे चेहरे पे यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ झुर्रियाँ ही झुर्रियाँ थी। देखो यहाँ पे फोटो आप देख सकते हो, इस तरह का शायद चेहरा रहा होगा कई सारी झुर्रियों के साथ उसके दादी का। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे फर्स्ट लाइन में लिखा no we were certain she had always been as we had known her. नहीं, जब से हम दादी को जानते हैं तब से दादी वैसी की वैसी है, कोई बदलाव दादी में हुआ नहीं है।
जितनी बूढ़ी थी जब न, जब से हमने पहली बार देखा था उतनी ही बूढ़ी है, उसके बुढ़ापे में कोई बढ़ावा नहीं हुआ है, कोई इजाफा नहीं हुआ है। दूसरा पैराग्राफ, ओल्ड, दादी कैसी थी? ओल्ड, सो टेरिबली ओल्ड, बहुत ही बूढ़ी, बहुत ही बूढ़ी, that she could not have grown older and had stayed at the same age for 20 years. उतनी बूढ़ी हो गई थी कि हमें लास्ट 20 सालों से यही लगता था कि दादी 20 सालों से अब ज़्यादा बूढ़ी हुई ही नहीं है। Have grown older and stayed, could not have grown older, बूढ़ी अब ज़्यादा नहीं हुई है, सेम एज जब से देखा था 20 सालों से उतनी ही बूढ़ी है। अब उस बुढ़ापे से शायद आगे नहीं बढ़ा जा सकता था। तीसरा paragraph, she could not, she could never have been pretty, दादी कभी प्रिटी नहीं थी, but she always beautiful. Pretty और ब्यूटीफुल मोस्टली ये दो वर्ड्स तो वैसे ही है, एक सुंदरता दिखाते हैं, ये ब्यूटी दिखाते हैं, पर स्लाइट डिफरेंस है यहाँ पे यदि आप ढूँढने जाओगे तो। प्रिटी नहीं थी दादी, प्रिटी मतलब जब आउटर ब्यूटी होती है जो सिर्फ बाहर से दिखती है, that is called pretty. तो मतलब दादी बाहर से प्रिटी मतलब सुंदर से सुंदर नहीं दिखती थी, पर यहाँ पे लिखा है she always beautiful, दादी हमेशा ब्यूटीफुल थी। ब्यूटीफुल मतलब आउटर जो ब्यूटी है वो तो है, पर इंटरनल ब्यूटी हर एक पर्सपेक्टिव से यदि आप सुंदर हो, आपका मन भी सुंदर है, आपका दिल भी सुंदर है, आप दिल से अच्छे हो, मन से अच्छे हो, so that is called beautiful. तो दादी ऐसी थी, इस तरह से दादी ब्यूटीफुल थी। Last paragraph, she hobbled, hobbled मतलब जैसे कोई लैम्प पर्सन होता है, लंगड़ाता रहता है, धीरे धीरे चलता है, वैसे दादी चलती थी। Walked lambly about the house, घर में ऐसे चलती रहती थी। इन स्पॉटलेस वाइट, उसके कपड़े कैसे होते थे, एकदम बिना दाग के एकदम वाइट कपड़े पहने हुए होते थे दादी ने, अच्छे से अच्छे। With one hand resting on her waist, एक हाथ यहाँ पे कमर पे रखा हुआ होता था। क्यों? टू बैलेंस हर स्टूप, वो ऐसे झुकी हुई थी तो एक हाथ यहाँ पे कमर पे रहेगा तो बैलेंस करने के लिए अच्छा रहेगा, तो यहाँ पे एक हाथ रखती थी। एंड द अदर, दूसरा जो हाथ था उसका, राइट हैंड जो था, telling the beads of her rosary, वो माला फिराती रहती, गोल्ड की प्रे करने के लिए जो माला होती है वो फिराती रहती थी। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में लिखा है हर सिल्वर लॉक्स, यहाँ पे आ, बाल जो होते मेरे तो नहीं है, कोई भी कुछ भी नहीं है <laughs> पर लड़कियों के जो बाल होते हैं बड़े बड़े, यहाँ पे उसकी लट होती है, यहाँ पे आ जाती है आगे, फिर ऐसे करके वो पीछे करती है, सो उसे कहते हैं लॉक्स। वो बाल एकदम तो सफ़ेद हो गए थे, उसकी जो लॉक्स आती थी यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे, स्कैटर्ड अनटाइडली बाल एकदम बनाए हुए दादी के हर हमेशा नहीं रहते थे, ऐसे आगे पीछे चेहरे पे आ जाते थे बाल। On her pale puckered face, pale मतलब पीला पड़ गया हो वैसा, एकदम वीक फेस हो गया हो वैसा। पकड़ मतलब व्रिंकल, चूरिया वाला फेस पे बाल ऐसे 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 स्कैटर्ड होते रहते थे, फैल जाते थे पूरे बाल हर जगह पे। एंड हर लिप्स, उसके होठों पे हमेशा क्या रहता था दादी के, कॉन्स्टेंटली मूव्ड इन इनऑडिबल प्रेयर, हमेशा आपको सुनाई नहीं देगी पर वो हमेशा भगवान के प्रति हमेशा उसके होठों पे प्रेयर चलती ही रहती थी, चलती ही रहती थी। मतलब दादी हमेशा प्रेयर करती रहती थी। सेकंड यहाँ पे लिखा है यस she was beautiful, हाँ वो सच में ब्यूटीफुल थी। देखो यहाँ पे मीनिंग एकदम लिंक हो रहा है, अंदर से वो सुंदर थी, दिल उसका अच्छा था, हमेशा भगवान को याद करती रहती थी। She was like the winter landscape, दादी कैसी थी? विंटर लैंडस्केप के जैसी। माउंटेन में यदि विंटर आ जाता है तो लैंडस्केप मतलब वो माउंटेन का जो सीन है वो कैसा दिखेगा, एकदम अफलातून, आउटस्टैंडिंग, जोरदार दिखेगा। An expanse of pure white serenity, breathing peace and contentment. इतना वो फैला हुआ लैंडस्केप होता है, वो क्या सिंबलाइज करता है, वो क्या दिखाता है कि दादी इस उम्र में अभी दो चीज़ों से भरी थी। पीस मतलब दादी के अंदर मन में दिल में एकदम शांति भरी हुई थी, एंड कंटेंटमेंट संतोष, वो सेटिस्फाइड थी, हर एक चीज़ उसके आसपास थी, उसे कोई कंप्लेन नहीं थी किसी से, बस अंदर ही अंदर दिल से मन से खुश थी, कोई कंप्लेन नहीं, कुछ भी नहीं, बड़ी मज़ेदार ज़िंदगी जा रही थी उसकी। फिर लास्ट लाइन में लिखा है my grandmother and I were good friends, मेरी दादी और मैं हम दोनों अच्छे दोस्त हुआ करते थे। ये बड़ी बात है, तभी वो ये खुशवंत सिंह दादी के बारे में इतना ऑब्जर्व करके लिखा है। आगे पहली लाइन, माय पेरेंट्स, <clears throat> मेरे जो मम्मी पापा है, लेफ्ट मी एंड हर, मुझे और दादी को छोड़ के, when they went to live in the city, जब वो सिटी में रहने चले गए, मुझे और मेरी दादी को यहाँ पे गांव में रखा और वो दोनों सिटी में रहने चले गए, जस्ट फॉर सेटलमेंट, कि वहाँ जाके कोई बिजनेस करेंगे, आगे बढ़ेंगे, इसलिए हम दोनों यहाँ पे रह रहे थे। We were constantly together, मैं और मेरी दादी हमेशा साथ रहा करते थे यहाँ पे गाँव में। She used to wake me up, दादी का मेरे साथ अटैचमेंट और मेरा दादी के साथ जो अटैचमेंट था वो एकदम अलग था, बड़ा एकदम जैसे कहे ना लवली था।
अटैच्ड थे हम एक दूसरे से, एक दूसरे से इमोशन हमारे जुड़े हुए थे। So she used to wake me up, दादी हर रोज़ सुबह मुझे उठाती थी, चलो बेटा उठ जाओ, and get me ready for school, और स्कूल के लिए मुझे तैयार करती थी दादी। She said her morning prayer in a monotonous sing song. सुबह जैसे ही वो उठती थी तब से उसकी भगवान के प्रति प्रेयर शुरू हो जाती थी इन मोनोटोनस, मोनोटोनस मतलब सेम टोन में, टोन कभी नहीं बदलता था। एंड गाती रहती थी, गाती रहती थी। And she bathed and dressed me in the hope, और उसी प्रेयर को गाते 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 वो मुझे नहलाती थी, वो मुझे तैयार करती थी, कपड़े पहनाती थी, स्कूल का ड्रेस पहनाती थी। And I would listen and get to know it by heart. और ये आशा करती थी, ये सब चीज़ें करते करते जो प्रेयर गाती थी, वो प्रेयर गाती गाती ये आशा करती थी शायद कि एक दिन मैं भी इसे सुनते सुनते ये सारी प्रेयर्स मैं बाय हार्ट कर लूँगा, सीख जाऊँगा। पर यहाँ पे ऑथर की बात क्या है, लास्ट लाइन में लिखी है, I listen because I loved her voice. मैं सिर्फ प्रेयर इसीलिए सुनता था क्योंकि उसकी आवाज़ मुझे बड़ी अच्छी लगती थी। But never bother to learn it, पर कभी मैंने ऐसा चांस नहीं लिया या तकलीफ नहीं उठाई कि मैं उसे सीखूं, कभी ऐसा मन हुआ ही नहीं मेरा। तो यहाँ पे आगे फर्स्ट पैराग्राफ में, फर्स्ट लाइन में, then she would fetch my wooden slate. उस समय पे वुडन की स्लेट आती थी। She had already washed, वो उसे धो देती थी, प्लास्टर कर देती थी विथ येलो चौक। यहाँ पे दो तीन चीज़ समझनी है। येलो चौक मतलब लिखने के लिए, वुडन की स्लेट में लिखने के लिए, और प्लास्टर मतलब जब स्लेट को धो देती थी फिर उसके ऊपर पोछा भी लगाती थी ताकि वो गीला ना रहे, और फिर येलो चौक भी साथ में देती थी लिखने के लिए, एंड अर्थन इंक पॉट भी साथ में आता था, और रेड पेन भी वो देती थी। उस समय पे हमारे जैसे आज के पेन्स तो नहीं हुआ करती थी, तो रेड पेन और इंक पॉट होता था जिसमें इंक होती थी, उसमें से आपको इंक में से थोड़ा ऐसे पेन डाल के फिर लिखना होता था। Tie them all in a bundle, एक बंडल में सारी चीज़ें बांध देती थी and hand it to me, और मुझे दे देती थी। उस समय पे जैसे बैक पैक या मॉडर्न जो भी आज बैग्स आती थी, आती है सॉरी, वैसी कोई चीज़ें उस समय पे तो थी नहीं। और यहाँ पे है आफ्टर अ ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट जैसे हमारा ख़त्म हो जाता था तो यहाँ पे ब्रेकफास्ट में खुशवंत सिंह क्या लेते थे, उसकी दादी उसे क्या देती थी, देखो ठीक एक मोटी स्टेल चपाती। स्टेल चपाती का मतलब ये है कि ऐसी रोटी जो रोटी लास्ट इवनिंग जो खाना बना था तभी की पड़ी हुई है और वो सुबह मुझे दादी खाने में देती थी। एंड उसके ऊपर, उस चपाती के ऊपर आगे लिखा है लिटिल बटर भी डाल देती थी और उसके ऊपर शुगर भी डाल देती थी और मैं खा लेता था, मज़ा आ जाती थी। And we went to school, हम दोनों स्कूल जाते थे। <laughs> दादी भी मेरे साथ स्कूल आती थी। Second last paragraph, she carried several stale chapatis, वो शाम की बनी हुई चपाती रोटी साथ में लेती थी।
For the village dogs. गांव में कई सारे कुत्ते होते हैं, उनको खिलाने के लिए ये चपाती साथ में लेती थी। My grandmother always went to school with me. हमेशा मेरी दादी मेरे साथ स्कूल आती थी because the school was attached to the temple. School और टेम्पल दोनों साथ साथ में थे, इसीलिए दादी हमेशा मेरे साथ स्कूल आती थी। The priest taught us the alphabet. जो धर्मगुरु थे वो हमें अल्फ़ाबेट सिखाते थे एंड मॉर्निंग प्रेयर सिखाते थे। Second paragraph, while the children sat in rows, जब बच्चे एक रो में एक लाइन में बैठे हुए होते थे, on the either side of veranda singing the alphabet, वो अल्फ़ाबेट सिंग करते थे एक साथ सब, the end और और the prayer in a chorus, और या या तो अल्फ़ाबेट एक साथ सिंग करते थे, गाते थे, या फिर प्रेयर गाते थे कोरस में, मतलब एक साथ सब। My grandmother sat inside reading the scriptures. मेरी दादी मंदिर में, मतलब गुरुद्वारे में जाके वहाँ के जो धर्म ग्रंथ होते हैं वो सब पढ़ती रहती थी। हाँ, third paragraph, when we both had finish, जब दादी के जो धर्म ग्रंथ पढ़ने वगैरह जो भी है प्रेयर वो ख़त्म हो जाती थी और हमारी स्कूल ख़त्म हो जाती थी, we would walk back together, हम दोनों साथ में फिर घर आते थे। This time the village dogs would meet us, और ये वापस आने के समय पे गांव के जो भी कुत्ते होते थे वो हमें मिलते थे। कहाँ पे? टेम्पल डोर पे। और last paragraph, they followed us to our home. हाँ, जैसे वो हम घर के लिए निकलते थे वो हमारे पीछे पीछे आते थे, ग्राउलिंग एंड फाइटिंग, अंदर अंदर कुत्ते जो लड़ते हैं वो लड़ते लड़ते भौंकते भौंकते वो हमारे पीछे पीछे आते थे। With each other for the chapatis we threw to them, हम उसे जो रोटियां खिलाते थे उसके लिए वो हमारे पीछे पीछे आते थे, अंदर अंदर लड़ते झगड़ते भौंकते हमारे पीछे पीछे आते रहते थे। First paragraph, when my parents were comfortably settled in city, उसके पेरेंट्स सिटी में चले गए थे सेटल डाउन होने के लिए, या जब वो कंफर्टेबली सेटल हो गए कि भाई चलो अब कोई दिक्कत नहीं है, कमाना शुरू हो गया है, अच्छी आ, कमाई आ रही है, अब यहाँ पे घर का एक आ, हाउस भी हमने खरीद लिया है, अब कोई दिक्कतें नहीं है। So they sent for us, इसलिए उन्होंने हमें बुला लिया वहाँ पे। That was a turning point in our friendship. ये मेरी और दादी के बीच की जो रिलेशनशिप थी, जो फ्रेंडशिप थी, उसमें ये गांव से सिटी में जो जाना हुआ वो एक टर्निंग पॉइंट साबित हो गया। कैसे, वो यहाँ पे आ गया, बताया गया है। Although we shared the same room, हम एक ही रूम में रह रहे थे, एक ही रूम में रह रहे थे। My grandmother no longer came to school with me. अब मेरी दादी गांव में थे तो हमारे साथ, मतलब मेरे साथ स्कूल आती थी, पर अब दादी एक ही रूम में रहते हैं यहाँ पे सिटी में, पर दादी मेरे साथ स्कूल नहीं आती है। देखो फ्रेंडशिप में ये पहली दरार।
क्यों? देखो यहाँ पे I used to go to school an English school in a motor bus. अब मैं चल के स्कूल नहीं जाता था, मोटर बस मतलब एक स्कूल बस आती थी, उसमें बैठ के मैं स्कूल जाता था। There were no dogs in the street, गलियों में कोई यहाँ पे कुत्ते नहीं है। दूसरा पॉइंट, तीसरा point, she took to feeding sparrows in the courtyard of our city house. हमारे शहर में जो घर था वहाँ पे एक कोर्टयार्ड था, पीछे का जो बड़ा ग्राउंड होता है घर के पीछे का, वहाँ पे कई सारी स्पैरोस आती रहती थी। दादी उससे दाने डालती थी, उन्हें खिलाती थी और अपना टाइम निकालती थी। आगे, as the years roll by, साल बीतते गए, मैं बड़ा होता गया। We saw less of each other, हम अब तो एक दूसरे से मिलना थोड़ा थोड़ा कम हो गया। For some time she continue to wake me up. शहर में गए तो थोड़े दिन के लिए, थोड़े महीने के लिए तो वो मुझे हर रोज़ सुबह उठाती थी and get me ready for school के लिए तैयार भी करती थी। When I came back, पर जब मैं स्कूल से वापस आता था, she would ask me, वो मुझे पूछती थी, what the teacher had taught me, teacher ने क्या सिखाया, बोलो बेटा टीचर ने क्या सिखाया। I would tell her, मैं उसे कहता था इंग्लिश वर्ड्स, इंग्लिश वर्ड्स के बारे में मैं उसे कहता था, या फिर इंग्लिश वर्ड्स का यूज़ करके मैं उससे बातचीत करता था। And the little things of western science, और जो साइंस की बातें, जो वेस्टर्न साइंस पढ़ाया जाता था उसकी बातें, लर्निंग क्या सीखा, वो सारी बातें मैं उसे बताता था दादी को। लॉ ऑफ ग्रेविटी उसके बारे में बताता था, आर्किमिडीज के प्रिंसिपल के बारे में बताता था, and the world being round, ये दुनिया गोल है, वैसी जो भी सारी चीज़ें साइंस में मैथ्स में जो आती थी वो दादी को मैं शेयर करता था, बताता था। This made her unhappy, इससे दादी जरा भी खुश नहीं होती थी। She could not help me with my lesson, क्योंकि वो मुझे कुछ हेल्प नहीं कर पाती थी अब। सो दादी को ये अच्छा नहीं लगता था। She did not believe in the things that taught at the English school में जो भी पढ़ाया जाता था उसमें दादी का जरा भी विश्वास नहीं था। दादी जरा भी नहीं मानती थी कि ऐसा पढ़ाना चाहिए। एंड वाज डिस्ट्रेस, सैड हो जाती थी, वरीड हो जाती थी, चिंता में आ जाती थी। क्यों? There was no teaching about God and the scriptures. यहाँ पे तो कोई भगवान के रिलेटेड, भगवान से रिलेटेड, धर्म ग्रंथ से रिलेटेड कुछ भी तो पढ़ाया नहीं जा रहा है, तो ऐसी स्कूल क्या काम की। ये सोच के दादी डिस्ट्रेस्ड हो जाती थी, चिंता में आ जाती थी, सैड हो जाती थी। आगे है, वन डे I announce, एक दिन मैंने कह दिया दादी को कि दादी दादी आज स्कूल में क्या हुआ पता है? दादी ने पूछा क्या? We were being given music lessons, हमें स्कूल में म्यूजिक सिखाया जा रहा है। जैसे ही ये बात दादी ने सुनी, she was very disturb, दादी एकदम डिस्टर्ब हो गई।
टू हर, उसके लिए म्यूजिक हैड लिविड एसोसिएशंस। ये लिविड एसोसिएशन का मतलब ये सा है, दादी ऐसा मानती थी कि म्यूजिक बदमाश लोगों का एसोसिएशन है, उसका संग है। अच्छे लोग म्यूजिक का संग नहीं करते, नौटंकी खराब लोग होते हैं वो म्यूजिक से एसोसिएशन रखते हैं। आगे ये लिखा है देखो, it was the monopoly of harlots and beggars and not meant for gentle folk. दादी क्या कहती है देखो, हार्लोट्स मतलब जो वैश्या होती है, जो ऐसे लोग होते हैं जो नाचने वाले होते हैं, वो म्यूजिक के ऊपर मोनोपोली रखते हैं, उसका काम है म्यूजिक का। बेगर्स ये म्यूजिक करते हैं सब, हम ऐसे नाचना गाना हमारा कोई का, काम नहीं है, म्यूजिक बजाना सब। And not meant for gentle folk, gentle लोगों के लिए म्यूजिक अच्छा नहीं है, ऐसा उसकी दादी मानती थी। खुशवंत सिंह का ऐसा कहना है। Second paragraph, she said nothing, वो, वो कहती तो कुछ भी नहीं थी, बट साइलेंस मेंट डिसअप्रूवल। कभी कभार चुप हो जाना वो डिसअप्रूवल होता है कि उसे अच्छा नहीं लगा। She rarely talk to me after that. उसके बाद से, जब से ये म्यूजिक की बात होगी उसके बाद से दादी तो कुछ नहीं कहती थी, पर उसके बाद से मेरी और दादी के बीच की बातें बंद हो गई। बंद हो गई मतलब रेयर हो गई, कभी कभार ही बात होना शुरू हुई। When I went up to university, फिर मैं पढ़ने के लिए यूनिवर्सिटी गया। I was given room of my own, फिर मुझे घर में अपना खुद का एक अलग कमरा मिल गया। अभी तक तो दादी के लिए, दादी के साथ ही रहता था, पर अभी मुझे एक अलग कमरा दे दिया गया। तो common link of friendship was snapped. अब जो साथ में रहना होता था एक रूम में, तो थोड़ा देखना, मिलना, बातचीत होना ये तो था। अब तो वो कॉमन लिंक भी स्नैप्ड, टूट गई। My grandmother accepted her seclusion. Seclusion का मतलब है अकेलापन। बस दादी ने एक्सेप्ट कर लिया था कि वो अकेली रहेगी, उसे कोई चिंता नहीं है। एंड रिजाइग्नेशन मतलब सारे जो काम है, जो चिंताएं है, जो परिवार की ये वो सब, उन सबसे उसने निवृत्ति ले रखी थी कि अब उसमें नहीं पढ़ना है, कोई झंझट में मुझे नहीं पड़ना है। बस she accepted, I am alone, मेरी लाइफ है अच्छी है, फाइन है, कोई कंप्लेंट नहीं है, I am fine with the situation, with the life at this age. She rarely left her spinning wheel to talk to anyone. वो स्पिनिंग व्हील आता है ना गांधी जी वाला, हाँ, वो फिराती रहती थी, घुमाती रहती थी और किसी से बात नहीं करती थी। किसी से बात करने के लिए वो कभी अपना स्पिनिंग व्हील नहीं छोड़ती थी। मतलब उसे पसंद था अकेला रहना, खुद से बस ऐसे ही प्रेयर करते रहना, आ, माला जपते रहना, बस उससे बाहर निकलना उसे कतई पसंद नहीं था। तो यहाँ पे पहला पार्ट हमने ख़त्म कर लिया। और यदि आपका काम आपको अच्छा लग रहा है तो आप मुझे यहाँ पे सपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इंग्लिश का ग्रामर, दोनों बुक जो इलेवेंथ की है, ट्वेल्थ की दोनों बुक जो है इंग्लिश की, वो सारी यहाँ पे सोल्व होने वाली है। तो आप यहाँ पे मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। और दूसरे पार्ट में हम ये चैप्टर ख़त्म कर देने वाले हैं। आगे की स्टोरी भी बड़ी दिलचस्प है, एकदम दिलचस्प रोचक स्टोरी है, वो भी यहाँ पे आप मेरे साथ, मैं हूँ Harsh Barasiya, मेरी चैनल Harsh Barasiya, पढ़ते रहेंगे, मिलते रहेंगे और कई सारी चीज़ें एक दूसरे के साथ शेयर करते रहेंगे। सो अपने दोस्तों से ये शेयर कर देना वीडियो, सब्सक्राइब भी कर देना। अभी के लिए पार्ट वन यहाँ पे ख़त्म करते हैं, दूसरे पार्ट में फिर मिलेंगे। चलो बाय बाय।